Hi guys, hello everyone, welcome back to my channel. So I hope सब आप सब लोग सेफ़ एंड हेल्दी हैं अपने घरों में। तो आज मैं एक नया वीडियो लेके आया हूँ। Basically this video is related to the H D F C bank Regalia credit card. तो इस creditcard के मैं आपको फीचर्स बताऊंगा, एडवांटेज डिसएडवांटेजेस। तो creditcard के डिसएडवांटेजेस तो सबको पता ही हैं कि जैसे कि creditcard पे इंटरेस्ट लगता है बहुत सारा अगर आप टाइमली पेमेंट नहीं करते। बट येस, बेनिफिट भी है कि अगर आप टाइम से पेमेंट कर देते हैं तो आपको creditcard का बेनिफिट भी होता है, प्लस आप रिवॉर्ड पॉइंट्स भी अर्न करते हैं। तो ये सब चीज़ें तो मैंने अपनी पुरानी वीडियोस में भी बताया हुआ है। तो मगर मैं आज आपको जो बताऊंगा रिगालिया creditcard के बारे में, पहले मैं आपको बता देता हूँ रिगालिया creditcard है तो ये एक प्रीमियम creditcard है बेसिकली। मतलब प्रीमियम मैं इसलिए बोलूँगा क्योंकि इस creditcard की जो फ़ीस है ईयरली, इस creditcard पे two lakh two thousand five hundred की फ़ीस है plus GST, so which is approximately twenty nine hundred rupees. तो आ, मतलब सब लोग इतना महंगा creditcard रखना नहीं सही नहीं समझते। मतलब मोस्टली लोग पाँच सौ रुपये फ़ीस वाला या हज़ार रुपये फ़ीस वाला creditcard रखते हैं। बट येस, ये प्रीमियम creditcard है तो इसके फ़ीचर्स भी प्रीमियम हैं। तो मैं स्क्रीन पे आपके साथ फ़ीचर्स भी शेयर करूँगा, बट मैं आपको बताना चाहता हूँ इसके कुछ अच्छे अच्छे जो फीचर्स हैं बेसिकली कि इसका आपको अगर आप इतनी फ़ीस पे कर रहे हैं एच डी एफ सी को तो आपको क्या benefits मिलेंगे। तो सबसे पहले इसका जो बेनिफिट मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक तो इसमें अगर आप माइलस्टोन अचीव करते हैं कि अगर आपने yearly five thousand five five lakh का स्पेंड किया तो आपको टेन थाउजेंड रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे। तो वो एक वेलकम वो एक बोनस रिवॉर्ड पॉइंट्स होते हैं, वो आप हर साल ले सकते हैं, बट उसके लिए आपको फाइव लाख का स्पेंड करना पड़ेगा। और अगर आप five lakh plus three lakh का और स्पेंड करते हैं तो five thousand rupee five thousand reward points और मिलते हैं। सो इन टोटल अगर आप ईयरली एट लाख यूज़ करते हैं, जो सबकी यूसेज नहीं होती, तो तभी मैंने बोला ये प्रीमियम कार्ड है, तो आपको पंद्रह हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं। और इसमें रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू होती है, अगर आप एयर माइल के लिए यूज़ करते हैं, फ़्लाइट परचेज एंड एवरीथिंग के लिए अपने रिवॉर्ड पॉइंट्स रिडीम करते हैं, तो आपको एक रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू होती है पचास पैसा। मगर बाकी अगर आप शॉपिंग वाउचर्स वगैरह लेते हैं तो उसमें आपकी वैल्यू होती है थर्टी फाइव पैसा, सो फॉर वन पॉइंट। तो इस इस कार्ड के और भी benefits हैं, जैसे कि अगर आप डेढ़ सौ रुपये खर्चते हैं तो हर डेढ़ सौ रुपये खर्चने में, चाहे आप यूटिलिटी पे करें, रेंट पेमेंट करें और कुछ भी और पेमेंट्स वगैरह करें, तो उसमें आपको चार रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं हर डेढ़ सौ रुपये खर्चने पे। तो जैसे कि अगर आपने पंद्रह हज़ार रुपये खर्चे महीने में तो आपको छः सौ रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे, जिसकी वैल्यू होएगी पैंतीस पैसे के हिसाब से वाउचर्स रिडीम करने पे।
तो दोस्तों बाकी जो इस कार्ड के फीचर हैं कि जैसे मैंने आपको बताया कि डेढ़ सौ रुपये पे चार रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं, प्लस इस कार्ड का एक और बेनिफिट है कि जैसे अगर आप yearly three three lakh rupees का स्पेंड कर देते हैं तो आपकी जो एनुअल फ़ीस है वो वेव ऑफ हो जाती है कम्प्लीटली, और वो लोग hdfc आपको वो फ़ीस चार्ज नहीं करता, तो ये भी इसका एक बेनिफिट है अच्छा। प्लस आपको एक्स्ट्रा रिवॉर्ड पॉइंट्स भी मिलते हैं। ऑल्सो इसमें एयरपोर्ट लॉन्जेस का भी एक्सेस है, so every year you will get twelve lounge access. So बाकी जो कार्ड्स होते हैं basically I C I and other cards, so उसमें आपको सिर्फ साल में चार मिलते हैं, तो इसमें आपको बारह मिलते हैं, जिसमें आप छः इंडिया के अंदर और छः आउट ऑफ इंडिया यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने खुद भी यूज़ करा हुआ out of India. Priority pass का आपको एक बेनिफिट मिलता है, जो आपको प्रायोरिटी पास बनवाना पड़ता है अगर आपको आउटसाइड ऑफ इंडिया लॉन्च का एक्सेस करना है, तो वो भी एक बेनिफिट है जिसमें आप बाहर जाके देश कोई और कंट्री में लॉन्ज में जाके कुछ भी खा पी सकते हैं, तो उसके लिए आपको कुछ पे नहीं करना पड़ता, but that is only for you. अगर आप एड ऑन मेंबर को लेके जाते हैं तो उसके लिए you should have a separate priority pass plus separate add on credit card होना चाहिए, तभी वो प्रायोरिटी पास बनेगा, नहीं तो बैंक आपको एड ऑन के लिए नहीं देगा। और इसमें जैसे मैंने आपको बताया, इसमें एक हेल्थ इंश्योरेंस का बेनिफिट मिलता है। तो अगर किसी को इमरजेंसी पड़ जाती है ओवरसीज़ में तो पंद्रह लाख रुपए तक बैंक उसकी लाइबिलिटी पे करता है। प्लस इसमें एक करोड़ का एयर एक्सीडेंटल इंश्योरेंस भी होता है इस creditcard पे। Also there is a loss liability cover of nine lakh rupees. So जैसे कि अगर कार्ड घूम गया और उस पर कुछ फ्रॉड हो गया तो नौ लाख रुपए तक की बैंक उसको पे करेगा। Also there are couple of more benefits, जैसे कि आप बैलेंस ट्रांसफ़र कर सकते हैं, वो तो बाकी सारे कार्ड्स पे भी होता है। प्लस इसमें इस creditcard पे जैसे कि ये प्रीमियम कार्ड है तो इंस्टेंट लोन या इंस्टेंट जंबो लोन्स वगैरह के ऑफर भी होते हैं। सो वो ये सब चीज़ें डिपेंड करती हैं आपकी क्रेडिट हिस्ट्री के ऊपर। अगर आपका क्रेडिट स्कोर अच्छा है, आपकी क्रेडिट हिस्ट्री अच्छी है, तो ये सारे benefits भी आपको मिलेंगे। बट ऑल इन ऑल अगर आपकी यूसेज अच्छी है, आप ईयरली अराउंड पाँच छः छः लाख रुपए creditcard पे यूज़ करते हैं, तो this is the one of the best credit card as per my experience also, because I am in I am using this card since very long time. क्योंकि अगर आप इतना स्पेंड कर रहे हैं और अगर आपको उसका कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा, तो मतलब यही कहूँगा कि पैसा भी कमा सकते हैं इस कार्ड को यूज़ करके आप। काफ़ी महीने के आप मतलब टू थाउजेंड रुपीज़ आराम से आप अपनी स्पेंड में से बचा सकते हैं, क्योंकि अच्छा खासा अगर आपका यूसेज है और आपको रिवॉर्ड पॉइंट्स के थ्रू वाउचर मिलते हैं, basically you can redeem it for shopping vouchers और groceries, any other vouchers. So all in all this is the best credit card from HDFC, because मैं अब खुद एक साल से यूज़ कर रहा हूँ। प्रीमियम कार्ड ज़रूर है, फ़ीस है इसकी, बट अगर आप तीन लाख तक खर्च सकते हैं साल में, so this is one of the best credit card, that is my suggestion. Also जैसे मैंने बताया बैलेंस ट्रांसफ़र का ऑफर भी है ही है, रिवॉर्ड पॉइंट्स भी रिडीम कर सकते हैं, एक्सीडेंटल इंश्योरेंस है, लोन्स के ऑफ़र आते हैं, तो बहुत सारे ऑफ़र आते हैं। और इंटरेस्ट रेट जो है एच डी एफ सी का, अगर हाँ मैं बोलूँ कि अगर आपको इंटरेस्ट लगता है, अगर आपने पेमेंट नहीं करी टाइमली, तो आपको वो थर्टी फाइव से लेके फोर्टी के बीच में इंटरेस्ट रेट चार्ज करते हैं ईयरली। इंटरेस्ट रेट जैसे फोर्टी परसेंट तक वो चार्ज करते हैं। प्लस एक इसका लास्ट बेनिफिट और है जो बहुत सारे क्रेडिट कार्ड्स में कुछ मिनिमम ट्रांजैक्शन पे होता है, जैसे कि ढाई हज़ार से तीन हज़ार। सो इसमें यह है कि बेसिकली आप स्मार्ट ई एम आई का ऑप्शन होता है, तो आप कुछ भी अपनी आठ दस ट्रांजैक्शंस को क्लब करके उसकी ई एम आई बना सकते हैं। सो वो भी एक अच्छा बेनिफिट है कि अगर आपने दस ट्रांजैक्शन करी, आठ सौ, सात सौ, दस हज़ार, बीस हज़ार प्लस आप सब ट्रांजैक्शंस को क्लब करके ई एम आई बनवा सकते हैं। सो ये भी एक बहुत अच्छा बेनिफिट है। और बाकी मैं स्क्रीन पर डिटेल्स भी डाल दूँगा। सो आज के लिए बस इतना ही। अगर आप सब लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो please like, subscribe and share कर दीजिए। एंड चैनल की मोटिवेशन के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। और कमेंट करके आप मुझे बताइए अगर आप कोई और वीडियो बनवाना चाहते हैं कि मैं कोई और विषय पे वीडियो बनाऊं या कोई और creditcard के ऊपर वीडियो बनाऊं तो मैं ज़रूर बनाऊंगा। Thank you everyone for watching my channel. Thank you everyone.